विनम्र अपील बीबी एन राजिस्थान चैनल पर आप समाचार प्रसारित करवाना चाहते हैं तो क्रप्या शाम को पांच बजे से पहले अपने समाचार भेज दें अनिता समाचार लगाना हमारे लिए कठिन होगा धन्यवाद काला बाजारी करने वालों को SDM मीडा ने दी चेतावनी बाड़ी से खास खबर उपकंड अधिकारी रादेशय मीडा ने कोरोना काल में काला बाजारी करने वाले व्यापारियों को सक्त हिदाय देते हुए मोबाल नमर जारी किया है SDM मीडा ने मोबाल नमर 850300000010 जारी करते हुए कहा है कि काला बाजारी अथवा अधिक कीमत पर वसूलने वाले की तुरंत सूचना दें जिस पर शक्त कारवाई की जाएगी कंचनपूर थाना पुलिस ने कर्फ्यू का सक्ती से पालन कराया ग्रामिट छेतर में सभी दुकाने बंद कंचनपूर बाड़ी से खास खबर कंचनपूर थाना अधिक्ष देविंदर कुमार ने पुलिस पार्टी के साथ गाउं कंचनपूर एवं मववा खेडा की सभी दुकाने बाजार सक्ती से बंद करा दिये तथा लगातार गस्त करते रहे जिला पुलिस अधिक्ष केसर सिंग शेखावत के निर्देशन में करफ्यू एवं कोरोना गाइडलाइन मास्क एवं सोसल दूरी का सक्ती से पालन करवाते हुए देखे गई थाना अधियक्ष देवेंद्र कुमार ने बताया के थाना चेतर में कहीं भी करफ्यू का उलंगन करने पर सक्त कारवाई की जाएगी रहना वाली माता मंदिर चेतर में दिहुली पुलिस ने करफ्यू का करवाया सक्ती से पालन मरेना धौलपुर की प्रमुक खबर आज कोरोना गाडलाइन के अनुसार शनवार एवं रहवार को पूरे राजस्थान में करफ्यू कोसित किया गया है एवं 16 अप्रेल से 30 अप्रेल तक मंदिरों को भी बंद किया गया इसी कड़ी में मरेना के पास मा रहना वाली माता का मंदिर है जहां हर शनवार को सद्धालू यूपी एवं MP सहित कई राज्यों से आते हैं कोरोना गाडलाइन की पालना में राजा खेडा SDM की देख रेक में दिहुली थाना इंचार्ज विध्याराम एवं सुरेन सिंग हेड को स्टेवल एवं RAC के एवं पुलिस के जवान साथ रहे एवं कुछ लोगों के बिना मास्क एवं सोसल डिस्टेंसिंग को देखते हुए चालान भी काटे गए मरेना कस्वा भी पूरी तरह बंद रहा एक भी दुकान नहीं खुली पुलिस जापता पूरे दिन मरेना में फ्लैग माज करते रहे एवं रहना वाली माता पर गाड़ी से गस्त करते रहे रिपोर्ट सत्वरकास शर्मा मरेना कर्फ्यू के चलते व्यापारियोने की काला वाजारी सुरू बाड़ी दौलपुर से खास खबर गोल महर की काला वाजारी सुरू 168 का पैकेट 190 का हुआ छोटा पैकेट 128 की जगे 160 का हुआ गोल महर के साथ राशन पर भी काला वाजारी सुरू हो गई है गोल्ड महर खाने वालों की जेपर पड़ा काला बाजारियों का भार अन्य सामानों को भी बढ़ाई गई रेटों पर बेचने के अनिक मामले देखे गई हैं इस पर प्रसासन को कारवाई करनी चाहिए मानसिक रूप से विच्छिप्त युक्ति को भेजा अपना घर सुनील गोयल के साथ अपना घर मुख्याले बजेरा भरतपुर आश्रम भीजा गया वैसे महासबा अद्यक्ष रवी गोयल दोपरा वालों ने बताया कि समिती के द्वारा पीडित दिन दुखियों की सेवा निस्वार्थ भाव से की जा रही है जो बहुत ही शारानी कार है पुलिस द्वारा समिती अद्यक्ष को सूचना दी गई कि एक लड़की उम्र करीब 20 वर्स जिसकी मानसिक इस्तिती सही नहीं है और कुछ भी बताने में असमर्थ है जिसे लावारिस हालत में घूमते हुए पुलिस ने दस्तियाब किया जिस पर समिती सदस्यों ने थाने पर पहुँचकर लड़की को पुलिस के सहयोग से अपना घर बरतपुर पहुँचाया इस मौके पर सुरेश्चंश शर्मा सांगोरी वाले सुनील गोयल वैसे महासवा युवा अद्यक्ष रवी गोयल दोप्रा वाले छोटु सहित समिती सदस्यों उपस्तित रहे आज अपना अगर सेवा सम्ति बस्किडी द्वारा एक लावारस भूम रही प्रवुजी को अपना अगर सम्ति के माध्यम से पुलिस के सहयोग से अपना अगार आश्रम बरतपुर पहुँचाया गया जिनकी मांसे गालत सही नहीं थी उन्हें पुलिस ने बयार में गुमत पुलिस के माध्यम से अपना अगर बरतपुर जिले में आज फिर कोरोना विस्पोर्ट 117 पॉजिटिव केस निकले धौलपुर से खास खबर जिला कलेक्टर राकिस कुमाज जैसवाल ने बताया कि जिले में आज 117 नए कोबिट पॉजिटिव मिले हैं 22 वेक्ति स्वस्त ह होकर डिस्चारज हुए हैं वर्तमान में 882 एक्टिव केस जिले में मौजूद हैं गौर्तलव है कि जिले में कोरोना संक्रमन की रोक थाम के लिए व्यापक तौरप सेंपलिंग करवाई जा रही है जिला कलेक्टर ने बताया कि कोरोना से निपटने के लिए जिले में टीक किया जा रहा है उन्होंने पात्र लाभार्तियों से टीका करवाने की अपील करते हुए कहा कि टीका करा कर एवं कोविट के निर्धारित प्रोटोकल का पालन करके कोरोना संक्रमन फैलने से रोका जा सकता है उन्होंने अधिकारियों को भी शैसन साइड बढ़ा कर टीका कर कारव में प्रगती लाने के निर्देश दिये है नव गठित नगर पालिकाओं के बोड़ों के गठन की अधिसूचना जारी जैपुर से खास खबर हाल ही में गठित की गए प्रदेश की 17 नई नगर पालिकाओं के वार्डों की संख्या एवं परिसीमन के बारे में आदेश जारी किये गए है स्वायत सासन विबाग के निदेशक एवं विशेष्ट सासन सचेव द्वारा जिला कलेक्टर धौलपूर को जारी आदेश के अनुसार धौलपूर जिले की बसेडी एवं सर्मत्रा नगर पालिकाओं में 25-25 बार्ड बनाई जाएंगे रास्ता बंद होने से नवजाद की मौत धौलपूर से दुखत कवर गाउं मौरली का रास्ता काफी समय से बंद होने के कारण समय पर एम्बूलेंस नहीं पहुंची इसी कारण रास्ते में ही प्रसव के दोरान हुए नवजाद बच्ची की जान चली गई इस मासूम की मौत का जिम्मेदार कौन प्रसासन ने अवैत चंबल रेता निकासी रोकने के लिए रास्ते को काफी समय से अवरुद कर रखा है आंगई में दिखा करफ्यू का असर सभी दुकाने बंद आंगई सरमत्रा से खास खबर जिला पुलिस अदिक्षा केसर सिंग शेखावत के निर्दे सन में आंगई पुलिस चोकी इंचार्ज पुरसुतम लाल की नितरुत में पुलिस पार्टी ने आंगई के सभी बाजारों को बंद करवा दिया छेतर के लोगों को कोरोना गाइडलाइन की पालना करने तथा पात्र व्यक्तियों द्वारा वैक्सिनिसम करवाने के लिए पुलिस पार्टी द्वारा जागरु किया जा रहा है आंगई से वहीत खान की रिपोर्ट शहर का किया जिला कलेक्टर ने दोरा कर्फियू का सक्ती से पालन करने के दिये निर्देश धौलपुर से खास खबर कर्फियू के बीच जिला कलेक्टर राकिस कुमाज जैसवाल ने शनवार को धौलपु शहर का दोरा किया शहर के प्रमुख इस्थलों लाल वाजार संतर रोड और आसपास के छेतर का दोरा कर इलाके में कानून विवस्ता के इस्तिती का निरिक्षण किया और कर्फिय को सफल बनाने के लिए संबन दितों को कई निर्दिश दिये इस मौके पर जिला कलेक्टर जैसवाल के साथ उपखंडा दिकारी भारती भारत द्वाज वद तैसीलदार भगवत शरण त्यागी भी साथ रहे सड़क का मरमत कारे जोरों पर मरेना की प्रमुख खबर कस्वा में कई वर्सों की मांग पूरी हो रही है जो कि मरेना की रोड जर जर पड़ी थी एवं बहुत गड़े थे जिस पर आए दिन एक्सिजन्ट हुआ करते थे आज उसका बहुत ही तेज गती से कारी चल रहा है एक्सियन देविंद्र गुपता ने बताया कि थी लेयर द्वारा रोड बनाई जा रही है एवं जहां जरूत होगी वहां ब्रेकर भी लगाई जाएंगे मरेना से सतर प्रकाश शर्मा की रिपोर्ट पर यात्रिया आसानी से चल सकें और उनको सरकालान मिल सकें आमजन को समय पर सायता पहुचाने हेतु ब्लोग बार कंट्रोल रूम इस्थापेद धौलपुर की प्रमुक खबर कोरोना के बढ़ते संक्रमन के चलते जिला प्रसासन अलर्ट है जिले के समस्त ब्लोग में राज सरकार के निर्दे सानुसार कर्फियू लागू किया गया है जिला कलेक्टर राकेस कुमा जैसवाल द्वारा जिले में सापताहिक स्वचिक बंदी के निर्देसों को संपूर जिला ने अपनाया है जिले में 45 वर्ष पूर कर चुके एवं अधिक आयू के लोगों के वैक्सिनिशन में राज में तीसरे इस्थान पर है नोवल कोरोना वाइरस की दुती लहर के चलते संक्रमण की अधिक फैलाग को देखते हुए जिला प्रसासन द्वारा संक्रमित मरीजों की रिपीट सेंपलिंग केवल जिला अस्पताल उप जिला स्वास्य केंदर बाड़ी एवं समस्थ CHC पर किये जाने के निर्देस दिये हैं सूचना एवन जन संपर्क विभाग पर जिले के समस्थ ब्लोक्स की कोरोना कंट्रोल टीमों का गठन किया गया है टीमें लगातर आसा, एन्म सहित, अन्य से मरीजों की सूचना, उपलदो दवाईयों की सूचना सहित, अन्य डाटा संकलन वा समस्य समाधन का कारी कर रहे हैं CBEU दामुदर लाल मीडा ने बताया कि इस महामारी में जन जारुकता फैलना आलें के अलावा, आमजन के साथ मानवी दर्ष्टिकोन के साथ जन हित में कारी करना बहुत ही श्वभागी की बात है उन्होंने सिक्षः विवाग के कारमिकोस से कहा कि जिला प्रसासन के साथ कंदे से कंधा मिलाकर इमांदारी से सजगता पूर्वक कारें कुरोना समदित समस्या के लिए कंट्रोल नमबर 0564422113 पर क्लियोगी बेटे ने पिता को उतारा मौत की घाट रुदावल भरतपुर से खास कबर रुदावल थाना चेतर के गाउं पाली डांग में बीती राच बेटे द्वारा पिता की हत्या के मामले में पुलिस ने आरूपी बेटे को हिरासत में लिया है मौके से परिजन अपने डेरा लेकर भाग गई है ये बरगी जाती के लोग जंगलों में फसलों की रखवाली करने का काम करते हैं पुलिस चौकी इंचार्ज दिनेस ने बताया कि रुदावल थाना चेतर के पाली डांग में आज शराब की नसे में कल्योगी पुत्र ने पिता की टोपीदार बंदू के बट से चोट पहुचा कर हत्या कर दी पुलिस ने मृतक के शब को CHC की मुर्चरी में रखवा दिया है मृतक जगदीस पुत्र अमर सिंग बरगी बताया है रुदावल से हैम सिंग कुसवा की रिपोर्ट चटी बटालियन आरेसी भर्ती के परिच्छा परणाम निरस्थ दौलपूर से खास कबर चटी बटालियन आरेसी धौलपूर में कॉंस्टेबल भर्ती वर्स 2019 में चैनित अभ्यर्तियों का परिणाम कमांडेंट कार्याले धौलपूर द्वारा 14 अपरेल को परकासित किया गया था इस परिच्छा परणाम को तक्नीकी कारणों से तुरंत प्रभाव से निरस्थ किया जाता है संसोधित परणाम प्रतक से प्रकासित किया जाएगा शंसोधित परणाम के अनुसार चैनित अभ्यर्तियों को मूल दस्तावे सहित उपस्तित होने की दिनाग की भी प्रतक से बाजार को बंद कराने में एंटी कोरोना टीम द्वारा कड़ी मशक्कत एंटी कोविट टीम ने कोचिंग सेंटरों वस टूशन केंद्रों को कराया बंद कोचिंग संचालकों में मचा हनकम बड़ी से खास खबर आज एंटी कोरोना टीम ने कोरोना गैडलाइन्स की अभिलना कर संचालित हो रहे कोचिंग संस्थानों वर ट्यूशन केंद्रों पर चापा मार कार्य की। Anti-COVID टीम प्रभारी राजिस कुमा शर्माने बताया कि अच्छ सिकायद मिली की शहर में कई कोचिंग सेंटर वर ट्यूशन केंद्र संचालित किये जा रही हैं। इस पर एंटी कोरोना टीम ने चापा मार कारवाई की। टीम प्रभारी ने बताया कि शहर की तंग गलियों में छोटे-छोटे कमरों में बच्चों को बिना सोसल डिस्टेंसिंग की पालना किये। पड़ाया जा रहा था। इस पर टीम ने सक्त चितावनी दी। एंटी कोरोन टीम सुबह 10 वजे से शाम 8 वजे तक कारे कर रही है। टीम में प्रदीप शर्मा, कनेया लाल रावत, नरेंदर सिंग, माराज सिंग मीना, पतवारी हृदेश पाठक, ब्रजराज सिंग, अनिल कुमार मीना, प्रेम सिंग, मोनेंद सिंग शामिल रहे। बाड़ी से शुब